नमस्कार, MoneyGuru के आज की इस खास पेशकश में आप सभी का स्वागत है। मैं हूँ स्वाति रायना। म्यूचुअल फंड में निवेश के फायदे तो अनेक हैं, पर यह फायदा तब और भी ज्यादा हो जाता है जब हमें रिस्क के सही इंटेंसिटी के बारे में पता चलता है। रिस्क की पहचान करनी आती हो तो रिस्क और Return को बैलेंस करना काफी आसान हो जाता है। लेकिन अगर ये बातें आपको नहीं मालूम तो आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि कैसे आप रिस्क का, निवेश का Risk-o-Meter समझ सकते हैं और इसको कैसे चेक करना चाहिए और फंड के रिस्क को पहचानने के तरीके क्या हैं। इसी पर खास चर्चा आज हमारी होने वाली है। हमारे साथ दो खास experts हैं, उनका परिचय करा देते हैं। मनी फ्रंट के सीईओ मोहित गांग और कंप्लीट सर्कल कंसल्टेंट्स के हेड वेस्ट जोन विकास पुरी हमारे साथ हैं। दोनों experts का बहुत स्वागत करते हैं आज के इस खास कार्यक्रम में। सबसे पहले रिस्क को समझना जरूरी है कि निवेश में रिस्क को डिफाइन कैसे किया जाता है। हम तो लूजली कह देते हैं कि काफी रिस्कियर Investment है, या इस निवेश में रिस्क है, ये कम रिस्क वाला प्रोडक्ट है या ये ज्यादा रिस्क वाला वाली स्कीम है। पर अगर हम फाइनेंशियल टर्म्स में मोहित रिस्क को डिफाइन करें तो रिस्क होता क्या है?
जी स्वाति, बहुत बहुत शुक्रिया शो में बुलाने के लिए। तो जी, रिस्क को अगर मैं बहुत ही आम धारणा के हिसाब से डिफाइन करने की कोशिश करूँ तो रिस्क वो है जो आपकी एक्सपेक्टेशन के हिसाब से नहीं हो रहा या नहीं हो पाएगा, राइट? तो अगर मेरे को एक्सपेक्टेशन है कि मुझे मेरे निवेश से 10%, 12% कितना भी Return मिलना चाहिए, और अगर मेरी एक्सपेक्टेशन से कम मुझे वहाँ पर Return में निवेश मिलता है तो वो मेरे लिए एक रिस्क की परिभाषा है कि यहाँ पर मुझे रिस्क हो सकता है, खतरा हो सकता है, राइट? अगर मैं इसको टेक्निकल या स्टैटिस्टिकल तरीके से डिफाइन करने की कोशिश करूँ तो रिस्क इज स्टैंडर्ड डिविएशन या वोलेटिलिटी, यानी कि कितना उतार चढ़ाव आप देख सकते हैं अपने निवेश में, कितना उतार चढ़ाव आप देख सकते हैं अपने पोर्टफोलियो में, तो उसे रिस्क कहा जाता है। अगर आपका पोर्टफोलियो इस तरह के एसेट क्लासेस में है कि जहाँ पर आपके कैपिटल को भी रिस्क हो सकता है, जहाँ पर आपका कैपिटल पे ड्रॉडाउन आ सकता है, जहाँ शायद आपका कैपिटल इरोड हो सकता है, तो उसे हम हाई रिस्क निवेश कहेंगे या बहुत ही ज्यादा रिस्की निवेश कहेंगे। अगर मैं फिक्स्ड डिपॉजिट की बात करूँ जहाँ पर कि आपके कैपिटल को, यानी आपकी जो मूल रकम है उस पर कोई खतरा नहीं होता, उस पर आपको एक तरह से इम्प्लिसिट गारंटी होती है कि वो तो आपका सेफ रहेगा ही रहेगा और उसके ऊपर आपको Return छूटेगा, तो ये एक इसे मैं रिस्क फ्री निवेश कहना चाहूँगा। यहाँ पर हालाँकि 5 लाख से ऊपर आपको लिमिट है कि उतनी ही गारंटी होती है, बट फिर भी इसे एक रिस्क फ्री निवेश कहा जाता है। बट जब भी EquityMarket की बात होती है, क्योंकि आप उसमें उतार चढ़ाव देख सकते हैं, क्योंकि आपकी जो पूंजी है, जो कैपिटल है, उसमें आप नेगेटिव लॉसेस देख सकते हैं, इसलिए उसे रिस्की एसेट कहा जाता है। और रिस्क वही है कि जहाँ पर आपको कुछ भी अनएक्सपेक्टेड होने की संभावना हो, कहीं पर भी आपको कितना भी लॉस हो सके और कितनी भी वोलेटिलिटी आपको झेलनी पड़ सकती है, उसी को रिस्क कहते हैं पोर्टफोलियो में।
ओके, और इस रिस्क को अगर आइडेंटिफाई करना है विकास, जैसे फंड लेवल पर ही हम बात कर रहे हैं या एक जो एक नॉर्मल जो एक रिटेल इन्वेस्टर है वो कैसे समझे? जैसा मोहित ने भी बताया कि हमें जो अपेक्षित Return जिसका हम एक्सपेक्टे, एक्सपेक्टेशन थी वो नहीं मिल पाया, तो इस रिस्क को ब्रॉडर लेवल पर कैसे समझे? इसकी बारीकियों पर तो हम जाएंगे, पर ब्रॉडर लेवल पर कैसे समझना चाहिए इसे?
धन्यवाद स्वाति और हेलो मोहित भाई। देखिए, मोहित भाई ने बड़े अच्छे शब्दों में इसको पूरा पिरोया है। हम एक साधारण सा एग्जांपल लेते हैं स्वाति कि मान लीजिए किसी निवेशक से हम पूछें कि आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं और वो बोले कि हाँ मेरा एक साल का टाइम होराइजन है और मुझे 12-15 परसेंट की Return चाहिए और जब मैं चाहूं मैं पैसा वापस ले पाऊं। तो which means कि अभी ये निवेशक का तीन क्राइटेरिया है कि एक तो उनको Return बहुत हाई चाहिए, उनको लिक्विडिटी बड़ी हाई चाहिए और उनका टाइम होराइजन लगभग एक साल के अंदर है, विच इज वेरी लेस. अब ऐसे निवेशक को हम बोलेंगे कि आपकी रिस्क एपिटाइट अधिक नहीं है बिकॉज आपको लिक्विडिटी भी हाई चाहिए और आपको आपका पैसा कभी भी आप चाहते हैं वो चाहिए और आपको Return बहुत अधिक चाहिए कम समय में। तो विच मीन्स कि ये निवेशक का रिस्क एपिटाइट नहीं है, तो कोई भी एडवाइजर उनको ये सजेस्ट नहीं करेगा कि आप इक्विटीज में जाएं, क्योंकि उन्होंने दो क्राइटेरिया ऐसे दे दिए जिसमें हम उनको एक रिस्कियर एसेट, विच मीन्स कि मेरे पोर्टफोलियो की वैल्यू पाँच से दस परसेंट या पंद्रह से बीस परसेंट अगर गिर सकती है तो क्या मैं उसको झेल सकता हूं? यदि मैं झेल सकता हूं तो मेरे पास उतना टाइम होराइजन है कि वो मेरी Investment वापस मैंने जो पैसा लगाया है वो प्लस उसके ऊपर कुछ Return कमा के दे। अब यदि मान लीजिए जैसा मैंने ये एग्जाम्पल दिया, निवेशक बोले कि ठीक है मैं अपना टाइम होराइजन बढ़ा सकता हूं, तो अब क्या हो गया, अब उनका रिस्क एपिटाइट बढ़ गया। सो अब क्या हो गया कि मान लीजिए दस महीने या ग्यारह महीने में वो निवेशक ने एक लाख रुपया लगाया और आ, कुछ हद तक वो दो चार पांच हजार रुपए की उनको इनकम आ रही थी, बट अचानक से टेंथ या इलेवेंथ मंथ में क्या हुआ कि बाजार गिर गया और उनका पोर्टफोलियो ट्वेंटी परसेंट गिर गया। तो अब उनकी जो दस पंद्रह हजार वैल्यू थी वो जो उन्होंने इन्वेस्ट की थी वो भी नीचे आ गई है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल यदि इस तरह के मूव होते हैं जब मार्केट के, तो कोई भी निवेशक उससे ज्यादा वो नहीं होते, अफेक्टेड नहीं होते और वो बोलते कि चलिए ठीक है अब ये नीचे आ गया है, let me give some time, maybe और एक साल या डेढ़ साल या छह महीने के बाद जब बाजार सुधरेगा किसी भी रीजन से, तो मैं उस समय देख लूंगा कि मेरा Return आया कि नहीं आया। तो कोई भी एसेट क्लास होती है, चाहे वो रियल एस्टेट हो, चाहे वो गोल्ड हो, चाहे वो इवन फिक्स्ड डिपॉजिट्स हो या फिक्स्ड इनकम हो, हर किसी Investment के साथ कोई एक रिस्क जुड़ा होता है। वो रिस्क आपका प्राइस का भी हो सकता है, वो रिस्क आपका Return का भी हो सकता है, वो रिस्क आपका लिक्विडिटी का भी हो सकता है। तो मल्टीपल रिस्क होते हैं जो आगे हम उसके ऊपर बात करेंगे। बट नटशेल में यही बोलूंगा कि यदि किसी निवेशक की क्षमता उनके पैसे का लॉस को लेने की नहीं है, तो विच मीन्स कि वो रिस्क एपिटाइट उनकी नहीं है, तो उनको वो वाला Investment नहीं करना चाहिए।
बिल्कुल, तो रिस्क अलग-अलग लेवल पर पहचानने ज़रूरी है, एक इन्वेस्टर लेवल पर भी है, एक आपके इन्वेस्टमेंट लेवल पर भी है, तो उसके बहुत सारे स्टेजेस हैं जिसको बहुत डीपली आइडेंटिफाई करना हमें चाहिए। अभी हाल फिलहाल में हालाँकि सेबी की तरफ से काफ़ी ऐसे इनिशिएटिव रहे हैं जिस जो कि इन्वेस्टर्स को अवेयर करते हैं regarding risk of any particular investment product. बहुत ही ताज़ा नियम जो है जिसमें एक कलर कोडिंग मोहित की गई, थोड़ा सा अगर उस पर हम चर्चा कर पाएँ कि एक कलर कोडिंग के हिसाब से ये जो इन्वेस्टर्स है वो पता लगा पाएँगे कि कम रिस्क कौन से प्रोडक्ट में है, ज़्यादा रिस्क कौन से प्रोडक्ट में है। क्या ये वाकई एक फ्रूटफुल तरीका है इन्वेस्टर्स को बताने का, जिसमें ग्रीन बीइंग लोएस्ट रिस्क और लाल मतलब बहुत हाई रिस्क वाला कोई इन्वेस्टमेंट, और उसके बीच में और भी बहुत सारे कलर्स हैं, तो कैसे समझे इस पूरे कलर कोडिंग मेथडोलॉजी को?
मुझे लग रहा है मुझे आज शायद लाल टाई नहीं पहननी चाहिए थी, बट हाँ, तो उस उस लिहाज से अगर देखें तो कलर कोडिंग और सेबी ने एक्चुअली देखिए स्वाति काफी लंबे समय से सेबी ने बहुत कोशिश की है कि निवेशक बाजार के रुख में बहकर कोई भी गलत कदम ना उठाएँ और किसी भी तरह के फंड में निवेश करने से पहले उनके पास में पूरी जानकारी होनी चाहिए कि वो किस तरह का जोखिम ले रहे हैं, किस तरह का रिस्क ले रहे हैं और यहाँ पर उनकी जो कैपिटल है उसको क्या नुकसान हो सकता है, कितना नुकसान हो सकता है, कितना ड्रॉडाउन हो सकता है। तो अगर आप देखें तो सेबी ने बहुत समय पहले एक Risk-o-Meter इजाद किया था जो कि आपको ये बताता है, छह कैटेगरीज का ये Risk-o-Meter, Risk-o-Meter होता है जो कि ये बताता है कि कोई भी फंड है, आप किसी भी स्कीम को उठा लीजिए, उसका जो मेन डॉक्यूमेंट होगा या उसका कोई भी लीफलेट होगा या कोई भी उसका लिटरेचर होगा, वहाँ पर आपको सबसे पहले एक सेमी सर्कल में एक Risk-o-Meter दिख जाएगा जो ये बताएगा कि उसका जो रिस्क है वो वेरी हाई है, हाई है, मॉडरेट है, लो है, ऐसे छह कैटेगरीज में उसको डिवाइड किया गया है। तो बहुत सालों तक ये Risk-o-Meter चला। अब उस पर इंडस्ट्री में काफी हद तक डिस्कशन हुआ कि क्या ये Risk-o-Meter पूरी तरह से निवेशकों को समझ में आता है, क्या ये आसान है, सरल है। तो यहाँ पर उसके बाद थोड़ा सा मंथन करने के बाद सेबी को ये लगा कि शायद जो पूरी तरह से पढ़े लिखे नहीं है या फिर पूरी तरह से लिटरेचर को नहीं देख रहे हैं, उनको फिर भी अगर मुझे रिस्क समझाना है तो उसको कलर कोडिंग दे देते हैं। तो वहाँ उन्होंने एक हरा रंग रखा कि बहुत ही कम जोखिम वाला है, लो रिस्क प्रोडक्ट है, जहाँ पर हरा कलर दिया गया है, और जहाँ लाल दिया गया है वो हाई रिस्क प्रोडक्ट है। तो जितने भी इक्विटी स्कीम्स हैं मार्केट में आप देखेंगे, चाहे वो किसी भी तरह का इक्विटी स्कीम हो, चाहे वो लार्ज कैप हो या स्मॉल कैप, सभी को लाल रंग यानी कि बहुत हाई रिस्क की कैटेगरी में डाला गया है। और जैसे कि लिक्विड फंड या ओवरनाइट फंड होते हैं, उन्हें हरे रंग से या फिर लो कैटेगरी ऑन Risk-o-Meter करके दिखाया गया है। तो समय समय पर सेबी ने काफी कदम उठाए हैं, एम्फी ने काफी कदम उठाए हैं कि निवेशकों को ये पता लग सके कि वो जिस स्कीम में डाल रहे हैं। और इनफैक्ट मेरी अ, अ, सभी निवेशकों को ये सलाह है कि जब भी वो किसी भी स्कीम में निवेश कर रहे हैं, चाहे वो अपने एडवाइजर से बात करके कर रहे हैं, अपने बैंकर से बात करके कर रहे हैं, बट एक बार सिर्फ एक नजर उस स्कीम के Risk-o-Meter को देख लीजिए कि वो स्कीम कितनी रिस्की है या कितनी नहीं रिस्की है। और जहाँ भी आपको लाल रंग दिख जाता है वहाँ आप ये मानकर चलिए कि आपको नेगेटिव देखना पड़ सकता है। यहाँ पर कोई गारंटी नहीं होती है कि आपको Return आएगा ही आएगा और कितना आएगा उसकी तो कोई परिभाषा ही नहीं है, वो कोई भी आपको नहीं बता सकता है। पर आपको ये भी मान के चलना होगा कि यहाँ पर आपके कैपिटल पे भी खतरा हो सकता है, आपको कैपिटल का नुकसान भी हो सकता है। और वो सोच कर समझ कर, और जैसा विकास भाई ने कहा कि अगर आपके पास उतनी समय अवधि है कि आप इतनी वोलेटिलिटी को झेल सकते हैं, तभी आप इन स्कीम का चुनाव कीजिए।
ओके, मैं इनफैक्ट इसी बात पर आ रही थी जब कहते हैं कि हाई रिस्क हाई Return, जितना ज़्यादा रिस्क लोगे उतना ज़्यादा Return मिलेगा। It doesn't apply to all the schemes, पर काफ़ी स्कीम्स पर ये फिट भी बैठता है। विकास, ये जो धारणा है जितना ज़्यादा आप रिस्क लोगे उतना अच्छा Return आप ले सकते हैं, उस धारणा पर चलते हुए कई जो पिछले कुछ हाल फिलहाल में कई इन्वेस्टर्स ने रिस्कियर Investment ऑप्शंस का भी चुनाव किया। नतीजा ये होता है कि शॉर्टर टर्म में वॉलेटिलिटी आ जाती है और उन्हें नुकसान भी होता है। तो अगर मानिए किसी हाई रिस्की Investment में अगर कोई जा रहा है, हाई रिस्क कोई ले रहा है, तो एक आइडियल स्ट्रैटेजी उस हाई रिस्क Investment प्रोडक्ट में क्या होनी चाहिए जिससे कि आप रिस्क तो ले ही रहे हो लेकिन कम से कम नुकसान आप नहीं झेल रहे हो, आप हाई रिस्क के साथ अच्छे Return का फायदा भी उठा रहे हो।
ये तो जब जब भी कोई निवेशक अपना पोर्टफोलियो का जब पॉलिसी डॉक्यूमेंट कह लो या जैसे गोल प्लानिंग करते हैं, तो वो हमेशा डिफाइन करना पड़ना चाहिए उनको कि मेरा ये पैसा मुझे अगले एक साल दो साल में चाहिए, ये पैसा मेरे को तीन से पांच साल चार में चाहिए और ये पैसा मैं पांच से दस साल तक निवेश करके रख सकता हूँ और मैं इसको छेड़ूंगा नहीं। सो, जब कोई निवेशक बोलते हैं कि हाँ मैं हाई रिस्क लेने की आ, आ, मैं सक्षम हूँ, मैं ले सकता हूँ, तो फिर उनको अपने पोर्टफोलियो में ये डिफाइन करना जरूरी है, because see end of the day Swati, कोई भी पोर्टफोलियो की जब कंस्ट्रक्शन होती है तो one should follow a scientific approach. Scientific approach का मतलब ये हो गया कि एक सिस्टमेटिक तरीके से आप डिफाइन करिए कि हाँ मैं अपने पोर्टफोलियो में जब यदि मैं सौ रुपए लगा रहा हूँ तो मैं बीस से पच्चीस रुपए का जो निवेश है वो मैं हाई रिस्क की फंड में जा सकता हूँ। सो, यदि कोई अग्रेसिव इन्वेस्टर है उनको ये डिफाइन करना पड़ेगा। ये भी नहीं हो सकता कि वो बहुत मतलब उनकी रिस्क एपिटाइट तो अधिक है लेकिन उनके सौ रुपए में से साठ सत्तर रुपए जो है वेरी हाई रिस्क फंड में जा रहे हैं, तो उनका नुकसान भी उसी तरीके से होगा। क्यों? क्योंकि जो वेरी हाई रिस्क फंड हो गया, फॉर एग्जाम्पल के तौर पे मान लीजिए हम जब बात करते हैं कि कोई सेक्टोरल फंड है, हम पिछले कुछ दिनों में हमने देखा कि कुछ एक दो सेक्टर्स ऐसे थे कि बहुत ज्यादा लोग उसके ऊपर इंटरेस्ट शो किया और वो सेक्टर एक ही साल के अंदर अस्सी अस्सी परसेंट Return दे दिया उन्होंने। अब वो अस्सी परसेंट Return देखने के कारण बहुत सारे निवेशक ये सोचते हैं कि हम भी फॉलो करते हैं, बट आज की डेट में उनको ये देखना बहुत जरूरी है कि मैं एक ऐसी वैल्यूएशन या ऐसे लेवल पे एंट्री कर रहा हूँ कि यदि बाजार थोड़ा सा खराब हुआ, और अगर आप देख लीजिए पिछले दो चार दिन से बाजार में काफी गिरावट आई है, स्पेशली जब हम कुछ सेक्टर्स की बात करते हैं या कुछ स्मॉल कैप स्टॉक्स की बात करते हैं, तो इवेंचुअली क्या होता है कि जो फंड्स स्मॉल कैप फंड्स में इन्वेस्ट करते हैं या सेक्टर फंड्स में इन्वेस्ट करते हैं वो इंपैक्ट उसका आता है उसके ऊपर। तो अब ये जिस तरीके से पिछले दो तीन दिन में एकदम से फॉल आया, तो काफी सारे लोग जो बहुत लेट उसमें एंट्री की उनके पोर्टफोलियोज तो काफी हद तक डाउन दिखा रहे होंगे। मे बी जिसने एक साल पहले इन्वेस्ट किया, अगर उनका फंड अस्सी पचासी परसेंट Return दे रहा है, आज हो सकता है उनको वो सत्तर बहत्तर परसेंट Return दे रहा हो, but still they are like gaining a decent return. अब जो लेट आए हैं उनके लिए बहुत जरूरी है कि ये वॉलेटिलिटी जो है, जो हमें नहीं मालूम कब तक चलेगी या कितनी जल्दी रिवर्सल होगा, बट उनके पास ये टाइम होना चाहिए कि मैं इतने समय के लिए मैं रुक जाऊंगा, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, और मैं ये वॉलेटिलिटी और मेरा पोर्टफोलियो की जो डाउन साइड है वो पंद्रह परसेंट या बीस परसेंट भी होगी तो मैं उसको झेल लूंगा। तो अपने पोर्टफोलियो में जो वेरी हाई रिस्क आपने कॉम्पोजिशन रखनी है वो आपको डिफाइन करनी चाहिए और उसके बियॉन्ड नहीं जाना चाहिए। ये भी एक बहुत जरूरी पॉइंट है कि आप ऐसा नहीं हो सकता कि अब मार्केट गिरी और थोड़ा सा आपको लगा कि अभी तो गिरी हुई है, चलो मैं और पैसा झोंक देता हूं उसमें। आपको कहीं ना कहीं अपने आप को डिफाइन करना पड़ेगा कि मेरे मॉडरेट जो फंड्स रहेंगे उसकी मेरी एलोकेशन कितनी है, सेफ फंड्स की कितनी है और वेरी हाई रिस्क वाले फंड्स की कितनी है। तो जब तक आप डिफाइन नहीं करेंगे आपका पोर्टफोलियो अच्छे से कार्व आउट नहीं होगा।
बिल्कुल बिल्कुल। और uh, मैं अगर Equity की ही बात करूं मोहित, तो कौन सी यूजुअली ऐसी कैटेगरीज होती हैं जिनको जो काफ़ी ज़्यादा रिस्की मानी जाती है? इससे क्या होगा कि जो इन्वेस्टर्स हैं उन्हें थोड़ा आइडेंटिफाई करने में आसानी होगी। ब्रॉडर कैटेगरीज की बात करें, फंड लेवल के रिस्क तो अलग अलग हो सकते हैं उनके अपने एलोकेशन के हिसाब से, पर ब्रॉडर लेवल पर यूजुअली कौन सी कैटेगरीज रिस्की मानी जाती हैं?
जी स्वाति, तो देखिए Equity पर से निवेशकों को समझना होगा कि एक रिस्की इंस्ट्रूमेंट है। ये किसी भी माध्यम से कोई गारंटीड Return का माध्यम नहीं है कि आपने Equity में पैसा डाला है तो आपका पैसा बनेगा ही बनेगा। तो सबसे पहली बात तो सभी निवेशकों को ये बात गांठ बांध लेनी चाहिए कि अगर आप Equity में निवेश कर रहे हैं तो आपकी समय अवधि लंबी हो और वो अपने आप में मूलतः ही बहुत रिस्की इंस्ट्रूमेंट है। अब Equity में भी बहुत सारी कैटेगरीज होती हैं और हर कैटेगरी अपने आप में भिन्न है। हालांकि सेबी ने मोस्टली जितने भी Equity फंड्स हैं सबको वेरी हाई रिस्क कैटगरी में डाला है Risk-o-Meter पर, पर फिर भी अगर हम उनमें डिफरेंशिएट करना चाहें तो पैकिंग ऑर्डर में आ, सबसे ऊपर आएंगे आपके सेक्टोरल और थीमेटिक फंड्स, क्योंकि ये बहुत ही कॉन्सेंट्रेटेड बेट होता है। ये किसी एक पर्टिकुलर सेक्टर के चुनिंदा स्टॉक्स पर पूरी तरह से उनके मूवमेंट्स पर निर्भर होता है। तो यहाँ पर नंबर ऑफ स्टॉक्स कम होते हैं, आपके पोर्टफोलियो का डाइवर्सिफिकेशन उतना लार्ज नहीं होता है, बहुत अलग-अलग सेक्टर्स नहीं होते हैं, तो किसी भी एक सेक्टर की आ, के उतार चढ़ाव पे पूरी तरह से आपका पोर्टफोलियो निर्धारित हो जाता है। तो सेक्टोरल और थीमेटिक फंड सबसे हाई रिस्क कैटेगरी में आएंगे।
उसके बाद में अगर आप जाएं नीचे तो माइक्रो कैप और स्मॉल कैप, यहाँ पर इन्हें रिस्की इसलिए माना जाता है स्वाति क्योंकि इनमें लिक्विडिटी बहुत कम होती है। इन स्टॉक्स में अक्सर आप देखेंगे कि वॉल्यूम्स बहुत हाई नहीं होता है। आप निवेश तो कर देते हैं अच्छे Return की चाह पे, पर कल को अगर आप निकलना चाहें तो बहुत बार अच्छे अच्छे फंड भी अपने पोर्टफोलियो को रिडीम नहीं कर पाते हैं, स्टॉक्स को बेच नहीं पाते हैं समय रहते, और बहुत ज्यादा प्राइस करेक्शन उन्हें देखना पड़ता है। तो इन्हें बहुत हाई रिस्क समझा जाता है क्योंकि यहाँ पर वॉल्यूम्स नहीं होता, लिक्विडिटी नहीं होता और ऑब्वियसली इन कंपनीज पे इतना रिसर्च नहीं होता, इनकी पूरी तरह से जानकारी नहीं होती है मार्केट में, तो ये भी बहुत रिस्की होती है। उसके बाद अगर आप ऊपर आएंगे तो फिर मिड कैप फंड्स और फिर let's say multi cap funds, flexi cap funds, ये सब आ जाएंगे। एंड फिर आपके large cap funds. Large cap funds को थोड़ा सा स्टेबल समझा जाता है क्योंकि यहाँ पर सारे ब्लू चिप नाम है, बड़ी कंपनियां हैं जो कि पूरी तरह से रिसर्च हैं, बहुत बड़ा रेवेन्यू बेस है, तो आपको पता है कि अगर थोड़ा सा मार्केट करेक्शन आ भी रहा है तो ये भारत के टॉप 50 टॉप 100 नाम है, तो ये कहीं ना कहीं से वापस बाउंस बैक भी जल्दी ही करेंगे किसी भी करेक्शन में से निकल के, तो उन्हें रिलेटिवली सेफ समझा जाता है within the equity category.
हम्म हम्म okay, तो ये कुछ इक्विटी फंड्स हैं जिसमें जो रिस्कियर माने जाते हैं, उनके नेचर में ही काफ़ी ज़्यादा रिस्क है क्योंकि उनकी कॉम्पोजिशन ऐसी है जिन कंपनीज में इन्वेस्ट करते हैं, so they are risky in nature. एक ब्रेक के लिए रुकते हैं, ब्रेक के बाद कितने तरीके के रिस्क इक्विटी में है इस पर चर्चा रहेगी और आप अपने रिस्क के साथ इस रिस्क को कैसे एडजस्ट कर सकते हैं ये भी समझेंगे थोड़ी देर में। तो निवेश में कितने तरीके के रिस्क है, इक्विटी में रिस्क को पहचान कर आप कैसे इन्वेस्ट करें, इस पर खास चर्चा चल रही है विकास पुरी और मोहित गांग से। विकास, अब थोड़ा सा बताइए आप कि इक्विटी में कितने तरीके के रिस्क होते हैं। I assume दस रिस्क की हम बात करने वाले, लेकिन थोड़ा नटशल में ज़रूर बताइएगा, थोड़ा कवर भी हो जाए जिससे और इन्वेस्टर्स को पता भी चले कि हम कौन से रिस्क की बात कर रहे हैं।
स्वाति, ब्रॉडली दो तरह के रिस्क होते हैं, सिस्टमेटिक और अनसिस्टमेटिक। सिस्टमेटिक वो हो गया जो सबके लिए है, मान लीजिए कोविड आया और सबके बाजार गिर गए, उसमें हमारा कोई कंट्रोल नहीं है। तो सिस्टमेटिक रिस्क में आपका जैसे सबसे बड़ा हो गया कि मार्केट रिस्क, कि आपका मार्केट का रिस्क है किसी भी वजह से हो जाए, वो चाहे ग्लोबल इवेंट हो गया या डोमेस्टिक कोई इवेंट हो जाए। उसके अलावा एक बिजनेस रिस्क होता है, वो अनसिस्टमेटिक हो गया। बिजनेस रिस्क हो गया कि आपने या फंड मैनेजर ने वैसे कुछ स्टॉक्स की बास्केट क्रिएट करी जिसमें कि किसी वजह से कुछ कंपनीज ऐसी थी जिनकी मैनेजमेंट अच्छी नहीं थी या किसी वजह से वो बिजनेस लॉसेस में गया, उनके स्टॉक प्राइस गिर गए, तो वो एक बिजनेस रिस्क हो गया। इसके अलावा एक लिक्विडिटी रिस्क होता है स्वाति, जो लिक्विडिटी रिस्क हो गया कि आपने ऐसे स्टॉक्स में निवेश किया है, स्पेशली जैसे स्मॉल कैप फंड्स की बात करते हैं, तो ऐसे स्टॉक्स में निवेश करते हैं जहां पे कल को बिकवाली आ जाए तो उसमें निकलना बहुत मुश्किल है, या निकलेंगे तो आपका बहुत ज्यादा प्राइस करेक्शन हो जाएगा, तो एक लिक्विडिटी रिस्क जो है वो आ जाता है। इसमें tax liability, tax taxability risk भी हो जाता है, क्योंकि अभी आपने रिसेंटली देखा जब बजट आया तो गवर्नमेंट ने अचानक से इंडेक्सेशन बेनिफिट हटा दिया, लास्ट ईयर जो उन्होंने किया था कि डेट फंड्स अब जो है वो जैसे एफडीज में टैक्स ट्रीटमेंट है वैसी ही टैक्स ट्रीटमेंट डेट फंड्स के साथ होएगी। तो वो भी एक रिस्क था कि एक रूल एंड रेगुलेशन चेंज हुआ, उसकी वजह से टैक्स लाइबिलिटीज चेंज हो गई। या रिसेंटली आप इक्विटीज में देखेंगे तो एक कहीं ना कहीं डर तो था लोगों में कि शायद लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन और शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन बढ़ेगा, तो वो टैक्सेबिलिटी रिस्क हो गया। इसके अलावा इंटरेस्ट रेट रिस्क भी होता है स्वाति कि मान लीजिए बाजार में इंटरेस्ट रेट जो है वो बढ़ते जा रहे हैं, बैंक्स ने इंटरेस्ट रेट्स बढ़ा दिए हैं, तो उससे क्या होगा कि कंपनीज की बैलेंस शीट जो है वो उसके ऊपर इंपैक्ट आएगा, उनकी कॉस्ट बढ़ जाएगी, कॉस्ट बढ़ेगी तो डिमांड भी नीचे जा सकती है, तो उससे क्या होगा कि कंपनीज की परफॉर्मेंस उतनी अच्छी नहीं होगी, तो वो उनका एक डिमांड लो होने से स्टॉक प्राइस पे इंपैक्ट आ सकता है। तो वो इंटरेस्ट रेट्स की वजह से या vice versa. So banking stocks में ये बहुत ज्यादा होता है कि जैसे आप अभी देखेंगे कि इंटरेस्ट रेट नीचे जा रहे हैं तो एक जनरल आउटलुक ये बन रही है कि बैंकिंग स्टॉक्स या फाइनेंशियल सर्विसेज वाले जो स्टॉक्स हैं वो बेटर करेंगे, प्लस वो कंपनीज जो मैन्युफैक्चरिंग में है उनको सस्ता लोन मिलेगा और वो थोड़ा सा बेटर करेंगे, डिमांड भी ऊपर जाएगी। इसके अलावा जो रेगुलेटरी रिस्क हमने बोला स्वाति, वो है इन्फ्लेशन की वजह से रिस्क हो जाता है कि यदि बहुत हाई इन्फ्लेशन हो गई तो डिमांड गिर गई, डिमांड गिर गई तो उसकी वजह से कंपनीज के स्टॉक प्राइसेस गिरते हैं और इवेंचुअली वो म्यूचुअल फंड में भी उनकी एनएवीज में रिफ्लेक्ट होता है। ग्लोबल रिस्क होते हैं जो अभी हम देख रहे हैं रशिया, यूक्रेन, गाजा और इन सबसे जो चल रहा है इसराइल गाजा का। पॉलिटिकल रिस्क भी होते हैं स्वाति। फॉर्चुनेटली इंडिया आज की डेट में बहुत ही स्टेबल गवर्नमेंट है। अगर आप देखें बहुत सारी कंट्रीज ऐसी हैं जहां पे तीन तीन बार रजीम चेंज हो गई और उनका कोई पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं आ रही। एटलीस्ट इंडिया में पिछले 10-12 साल से, 14 साल से बल्कि अच्छा एक स्टेबिलिटी बनी हुई है। उसके अलावा अगर आप लास्ट देखेंगे तो स्वाति ये बहुत इंपॉर्टेंट है बिहेवियरल रिस्क। ये हमारे अपने ऊपर डिपेंड करता है, ये दूसरे उसके ऊपर नहीं है कि जैसे मैंने अभी एक एग्जांपल दिया कि बहुत ज्यादा लो फोमो आ गया कि आपने देखा कि कोई एक पर्टिकुलर सेक्टर फंड चल गया और मैंने उसमें निवेश नहीं किया बट मुझसे छूट गया, अब मैं उसमें इन्वेस्ट कर देता हूँ। जब इन्वेस्ट किया और अचानक से वो साइकिल पलटा और फंड ने खराब किया और आपने तुरंत उसको बेच दिया, तो एक जो सेल्फ इन्फ्लिक्टेड रिस्क होता है, बिहेवियरल रिस्क, जो आप खुद से नहीं मैनेज कर सकते, तो आपको एक एडवाइजर की हेल्प लेके वो करना चाहिए। तो ब्रॉडली ये कुछ 8 से 10 रिस्क है जो EquityMarket में और इक्विटी म्यूचुअल फंड्स में आते हैं।
बिल्कुल, ये एक आठ से दस रिस्क है जो समझने बेहद ज़रूरी है। फंड लेवल पर भी, एएमसी लेवल पर भी, जैसे ग्लोबल रिस्क भी आप देख रहे हैं, ग्लोबल लेवल पर भी काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट करते हैं। पॉलिटिकल रिस्क की भी बात की विकास ने, जो कि पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी या स्टेबिलिटी है वो आपके Investment को काफ़ी हद तक प्रभावित करती है। और बहुत इंपॉर्टेंट जो बिहेवियरल रिस्क की आपने बात की, वो आपके इमोशनल सेंटिमेंट के लेवल पर आपके डिसीजन को काफ़ी हद तक इम्पैक्ट करती है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है इन तमाम रिस्क को पहचानना जो अलग-अलग माइन्यूट लेवल्स पर करती है आपके Investment को प्रभावित। लास्ट में मोहित ये ज़रा समझाइए, इन रिस्क लेने के बेसिस पर जो एक मॉडरेट इन्वेस्टर है, मॉडरेट रिस्क इन्वेस्टर है, एक हाई रिस्क इन्वेस्टर है, एक लो रिस्क इन्वेस्टर है, उनके लिए कौन-कौन सी कैटेगरी या फंड में आ, कैसा एक्सपोजर लेना या कौन से फंड्स में, अगर आप एक बार फिर से बता पाएँ, आ, लेना जरूर लेना चाहिए एक अलग-अलग कैटेगरी के रिस्क इन्वेस्टर्स के लिए।
जी, तो देखिए, आई थिंक विकास भाई ने बहुत ही अच्छे से सारे रिस्क को यहाँ पर इलेबोरेट किया। अगर आपको अपने पोर्टफोलियो को बढ़ाना है, wealth क्रिएट करनी है स्वाति, तो आपको कुछ भी कर कर इक्विटी का सहारा तो लेना ही पड़ेगा किसी भी निवेशक को। उसके बिना आप इन्फ्लेशन बीटिंग रिटर्न्स कंसिस्टेंटली नहीं जनरेट कर पाएंगे, यानी रियल wealth नहीं क्रिएट कर पाएंगे अपने पोर्टफोलियो में। तो अगर आप एकदम सेफ इन्वेस्टर हैं, कंजर्वेटिव इन्वेस्टर हैं, तब आपको अपने पोर्टफोलियो में इक्विटी की मात्रा कम रखनी होगी। यहाँ पर आप 20 से 30 प्रतिशत इक्विटी रख सक, सॉरी, हाँ, 20 से 30 प्रतिशत इक्विटी रख सकते हैं और बाकी पोर्शन आप फिक्स्ड इनकम इन्वेस्टमेंट्स में कर सकते हैं या फिर थोड़ा सा कमोडिटी जैसे कि सोना चांदी उस तरह का कुछ अपने पोर्टफोलियो में रख सकते हैं। अगर आप एक मॉडरेट इन्वेस्टर हैं तो आप 50-50 प्रतिशत का बैलेंस पोर्टफोलियो चला सकते हैं, यानी 50 प्रतिशत पोर्टफोलियो फिक्स्ड इनकम में, डेट इंस्ट्रूमेंट्स में और 50 प्रतिशत पोर्टफोलियो इक्विटी फंड्स में हो सकता है। और अगर आप एक अग्रेसिव इन्वेस्टर हैं तो आप 70 से 80 प्रतिशत तक इक्विटी फंड्स में निवेश कर सकते हैं, इक्विटी स्टॉक्स में निवेश कर सकते हैं और बाकी पोर्टफोलियो आपको फिर भी, चाहे आप कितने भी अग्रेसिव इन्वेस्टर क्यों ना हो, आपको एक प्रतिशत, एक जो टुकड़ा है अपने पोर्टफोलियो का, उसको आपको फिर भी फिक्स्ड इनकम में और कमोडिटीज में डाइवर्सिफिकेशन के लिहाज से डालना ही चाहिए। और इसमें भी स्वाति अलग-अलग तरह की कैटेगरीज हो सकती हैं। आप अगर अग्रेसिव इन्वेस्टमेंट भी करते हैं तब भी आप इक्विटी के स्वरूप को थोड़ा चेंज कर सकते हैं कि वो लार्ज कैप डोमिनेंट कर सकते हैं, तो अग्रेसिव के अंदर में आप उसे थोड़ा कंजर्वेटिवली चला सकते हैं। आप अगर बहुत ही कंजर्वेटिव पोर्टफोलियो चलाना चाहते हैं, आपने 20 प्रतिशत इक्विटी लिया है सिर्फ, उसको भी अगर आपको और कंजर्वेटिव बनाना है तो आप उसमें बैलेंस्ड फंड्स या फिर हाइब्रिड फंड्स जैसी कैटेगरी का शुमार कर सकते हैं ताकि वो और भी ज्यादा सेफ हो जाए, राइट। आपने फंड चॉइसेस की बात की जो कि मैं पहले भी बता चुका हूं, पर अगर आप let's say large cap category में देखेंगे तो हमारी चॉइस रहेगी Pru ICICI Nifty index fund या फिर Nifty next fifty index fund. थोड़ा सा सेफ कंजर्वेटिव फंड है इक्विटी कैटेगरी के लिहाज से। आप अगर मिड कैप क्षेत्र का फंड देखेंगे तो एक्टिव में एडलवाइज मिड कैप और otherwise DSP mid cap 150 quality 50 index fund, जो कि एक पैसिव फैक्टर बेस्ड स्टाइल का फंड है, और स्मॉल कैप में बंधन स्मॉल कैप जो कि पूरी तरह से एक एक्टिव फंड है। और अगर कोई अग्रेसिव इन्वेस्टर है तो वो एक मोमेंटम फंड अपने पोर्टफोलियो में इसके साथ में शामिल कर सकते हैं। और कोई बहुत ही कंजर्वेटिव इन्वेस्टर है तब वो बैलेंस एडवांटेज या फिर हाइब्रिड फंड को अपने पोर्टफोलियो में शामिल कर सकते हैं। और ये सिर्फ इक्विटी का स्वरूप है स्वाति, इसमें मैंने दूसरे एलोकेशन नहीं दिखाए।
हम्म।
बिल्कुल, क्योंकि हम इक्विटी में ही रिस्क की बात कर रहे हैं और लोगों को लगता है कि डेट तो बहुत ही सेफ होता है, डेट में कोई रिस्क नहीं है। तो आपको बताएँ कि डेट में भी काफ़ी सारे रिस्क है और इस पर हम एक अलग भी शो लेकर आएँगे आपके लिए कि डेट में कितने तरीके के रिस्क हैं। आज हमने खाली इक्विटी की बात की है और इस पर चर्चा करने के लिए मोहित और विकास, आप दोनों का बहुत धन्यवाद हम करेंगे MoneyGuru में शामिल होने के लिए। एक ब्रेक का भी वक्त हो गया है, देखते रहिए Zee Business.